बयानबाजियां तो चलती रहेंगी क्योंकि सामने 24 का चुनाव है और इसी चुनाव को ध्यान में रखते हुए nitish kumar का नया मंत्रिमंडल बनाया गया है। सबको मालूम है कि bihar की राजनीति में जाति का दांव जबरदस्त तरीके से चलता है और इसीलिए नीतीश के मंत्रिमंडल में कुर्मी, कोईरी, भूमिहार के साथ साथ यादव वोट बैंक को साधने की भी कोशिश की गई है। क्या है समीकरण और कैसे लोकसभा के चुनाव में इसका मिल सकता है फायदा, इस रिपोर्ट में।
बार बार पाला बदल कर भी सत्ता को साधे रखने का हुनर nitish kumar बखूबी जानते हैं। बार बार वो इस बात को साबित करते हैं, पाला बदल कर भी मुख्यमंत्री के पद पर बने रहते हैं। nitish kumar के इस हुनर के पीछे bihar की सियासत का वो समीकरण है जो लगातार nitish kumar को पावर सेंटर बनाए रखता है। nitish kumar का साथ बीजेपी आरजेडी की ताकत को जमीनी तौर पर बढ़ा देता है। सामने लोकसभा चुनाव है, bihar में सत्ता परिवर्तन हो चुका है, लेकिन इस बदलाव में भी जाति वाले समीकरण का पूरा ध्यान रखा गया है। nitish kumar के अलावा 8 मंत्रियों ने शपथ ली, जिसमें उस समीकरण की साफ झलक दिखी है जो लोकसभा चुनाव में जीत के रास्ते को आसान बना सके, bihar की सभी 40 सीटों पर एनडीए की जीत की गारंटी बन सके।
भारतीय जनता पार्टी का अध्यक्ष भी भारतीय जनता पार्टी ने हमें बनाया, विरोधी दल का नेता भी बनाया। ये मेरे लिए भावुक क्षण है कि आज सरकार में भी दायित्व, सरकार में काम करने के लिए भी विधानमंडल दल का नेता के तौर पर चयन किया। इसके लिए मैं देश के प्रधानमंत्री जी से लेकर पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष और सभी नेतागण और सभी माननीय विधायकों का मैं विशेष तौर पर धन्यवाद भी देता हूं।
bihar के अंदर व्याप्त अपराध, भ्रष्टाचार, जंगल राज की मानसिकता गुंडे राज में तब्दील हो रहा था और सक्षम नेतृत्व ने bihar की जनता के हित में जो निर्णय लिए हैं, मैं अपने देश के प्रधानमंत्री, राष्ट्रीय अध्यक्ष, गृह मंत्री और प्रभारी महोदय का आभार व्यक्त करते हैं, धन्यवाद देते हैं।
bihar सरकार के मंत्रिमंडल में 2 कुर्मी और 2 भूमिहार नेता शामिल हैं। इसके साथ एक यादव, एक राजपूत, एक पिछड़ा, एक अति पिछड़ा और एक महादलित को मंत्रिमंडल में जगह मिली है। मुख्यमंत्री nitish kumar कुर्मी जात से हैं, जिसकी आबादी bihar में 3% के करीब है। डिप्टी सीएम सम्राट चौधरी कोईरी, जबकि दूसरे डिप्टी सीएम विजय सिन्हा भूमिहार जात के हैं। बीते साल हुए जाति सर्वे के मुताबिक प्रदेश में कोईरी आबादी 4.21% जबकि भूमिहार 3% के करीब है। भूमिहार जाति से ही आने वाले विजय कुमार चौधरी को भी मंत्रिमंडल में जगह मिली है। नए मंत्रिमंडल के जरिए 14% से ज्यादा आबादी वाले यादव वोटों को भी साधने का प्रयास हुआ है। विजेंद्र यादव को नीतीश की नई सरकार में मंत्री पद मिला है।
पिछली जेडीयू बीजेपी सरकार में भी तारकिशोर प्रसाद और रेणु देवी को उप मुख्यमंत्री का पद मिला था। दोनों नेता पिछड़ी जात से थे, लिहाजा इस बार बीजेपी ने अगड़ी जात की नाराजगी भी दूर करने की कोशिश की है।
पार्टी ने एक सर्वसम्मति से निर्णय लिया और हम सब भाजपा विधायक दल उनके नेतृत्व में आगामी जो हमारी लोकसभा का चुनाव और कई शेष जो वर्ष बचे हैं बिहार में सरकार के, वो बेहतर ढंग से चले, ये सब हम सब मिलकर प्रयास करें।
बिहार में बड़े बदलाव के बाद नई शुरुआत हो चुकी है। नई सरकार के साथ अब लोकसभा चुनाव की तैयारी हो रही है, लेकिन सवाल यह है कि क्या गठबंधन में शामिल सभी दल इस फैसले के साथ हैं?
देख सकते हैं, आपको सीधी तस्वीरें हम दिखा रहे हैं पटना के बेली रोड से। यहाँ एक पोस्टर लगाया गया है जहाँ लोजपा के समर्थक साफ तौर पर अब की बार चिराग का साथ लिख रहे हैं। इसका मतलब ये कि इस बार की सरकार में चिराग साथ होंगे। आपको बताएं कि हाल के दिनों में जिस तरह के तीखी बयानबाजी देखी गई थी chirag paswan और मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के बीच, और सबसे बड़ी बात कि चिराग काफी मुखर थे मुख्यमंत्री नीतीश कुमार को लेकर, उनकी नीतियों को लेकर।
एक और चिराग की पार्टी के नेता पटना में पोस्टर लगा रहे हैं, उधर चिराग अब भी नीतीश के नीतिगत विरोध का नारा लगा रहे हैं।
नीतिगत विरोध था, है, संभवतः अगर इस तरीके से ही अगर उन्हीं की ही नीतियों पर काम चला तो संभवतः वो विरोध आगे भी रहेगा। मैंने हमेशा माना है कि उनकी नीतियों ने बिहार का विकास नहीं किया। ऐसे में नई सरकार जो एनडीए की वहां पे बनी है, उस सरकार में अगर भारतीय जनता पार्टी के विजन को, लोक जनशक्ति पार्टी रामविलास के बिहार फर्स्ट बिहारी फर्स्ट के विजन को जोड़ा जाता है और हम लोग सही मायनों में बिहार को उस विकास की राह पर लेकर चलते हैं जिससे बिहार अभी तक अछूता रहा है, तो यकीनन ये हम लोग के लिए एक सफल निर्णय होगा।
खबरें उपेंद्र कुशवाहा की नाराजगी की भी आई, लेकिन जेपी नड्डा से बात के बाद उनके शपथ ग्रहण में शामिल होने पर संशय खत्म हो गया है।
देखिए, यही स्वाभाविक जगह नीतीश जी के लिए थी।
जी।
नीतीश जी जहां चले गए थे, हम तो बार बार कह रहे थे कि उन्होंने स्टेप गलत उठा लिया है, इसका नुकसान उनको भी हो रहा था, राज्य को भी हो रहा था। अब स्वाभाविक जगह आ गए हैं, उनका भी भला और स्टेट का भी भला।
बिहार में जब भी नीतीश कुमार और बीजेपी ने मिलकर चुनाव लड़ा है तो एनडीए का प्रदर्शन बेहतरीन रहा है और 2019 का लोकसभा चुनाव इस बात की तस्दीक करता है कि जब नीतीश एनडीए का हिस्सा थे तो उस वक्त लोकसभा की 40 सीटें जो बिहार में हैं उनमें से 39 सीटें एनडीए ने जीती थी। अब एक बार फिर से नीतीश कुमार एनडीए का हिस्सा है और बीजेपी का मानना है कि नीतीश कुमार का ओबीसी और ईबीसी वोट बैंक बीजेपी के साथ आएगा तो एक बार फिर से एनडीए बिहार में अच्छा प्रदर्शन करेगी और बीजेपी का दावा है कि इस बार बिहार में एनडीए 40 की 40 सीटें जीतेगी।
हालांकि सवाल ये भी उठ रहा है कि मंत्रिमंडल में किसी महिला को मौका क्यों नहीं मिला। मुमकिन है कि मंत्रिमंडल विस्तार में महिलाओं को जगह मिलेगी। शशि भूषण, आदित्य वैभव, सुजीत झा और चित्रा त्रिपाठी के साथ रोहित कुमार सिंह, पटना, aajtak.
इस हफ्ते की शुरुआत में अयोध्या में श्री राम की प्राण प्रतिष्ठा हुई और हफ्ते के खत्म होते होते नीतीश कुमार ने आरजेडी को नमस्ते कर दिया। दोनों मामलों में जमकर सियासत हो रही है। जिस तरह से राम नाम की लहर देखने को मिल रही है, उससे सवाल उठ रहे हैं कि नीतीश कुमार के बीजेपी के साथ आने में क्या अयोध्या भी एक फैक्टर है?
Kumar here looking very comfortable with JP Nadda.
राजनीति में प्रयोग भी होते हैं और संयोग भी। नीतीश कुमार ने एनडीए के साथ जाकर फिर से बड़ा प्रयोग किया,
सत्यनिष्ठा से प्रतिज्ञान करता हूं।
तो नई सरकार का दावा पेश करने के दौरान एक अजब संयोग भी दिखा। सम्राट चौधरी विजय सिन्हा के साथ नीतीश कुमार ने राज्यपाल राजेंद्र अरलेकर से मुलाकात की। जब नीतीश ने राज्यपाल को एनडीए विधायकों के समर्थन का पत्र सौंपा तो नीतीश कुमार के ठीक पीछे प्रभु राम की तस्वीर दिखी। अब इस संयोग का एक सूत्र नीतीश कुमार की सियासत से भी जुड़ता है, क्योंकि माना जा रहा है कि अयोध्या में राम मंदिर से जो लहर देश भर में उठी है, बीजेपी उसी लहर पर सवार होकर लोकसभा की चुनावी नाव को पार करने की कोशिश में लगी है और विपक्षी पार्टियां बीजेपी के इस दांव की कोई काट खोज नहीं पा रही हैं।
ये भव्य राम मंदिर साक्षी बनेगा भारत के उत्कर्ष का, भारत के उदय का। ये भव्य राम मंदिर साक्षी बनेगा भव्य भारत के अभ्युदय का।
मैं भारत की प्रभुता और अखंडता अक्षुण्ण रखूंगा।
अब ये भी अजब संयोग है कि जिस हफ्ते की शुरुआत में अयोध्या में रामलला की प्राण प्रतिष्ठा का कार्यक्रम हुआ, उसी हफ्ते के अंत में नीतीश कुमार ने पाला बदल लिया।
मैं bihar राज्य के कर्तव्यों का श्रद्धापूर्वक और शुद्ध अंतःकरण से निर्वहन करूंगा।
nitish kumar आते जाते रहते हैं। अभी अयोध्या में राम है तो bihar में पलटू राम है। हाँ, ये दो राम की राजनीति ये लोग कर रहे हैं। अब पलटू राम तो बोले तो बीजेपी को बोलना चाहिए कि बीजेपी का ये कहना था।
तो ऐसे में सवाल ये है कि क्या जिस bihar में मंडल वाली राजनीति का जबरदस्त असर दिखता है, वहां अयोध्या के कार्यक्रम के बाद नीतीश मंडल और कमंडल दोनों को साधने की कोशिश में लगे हैं? क्या bihar में अयोध्या के असर का आकलन करके ही नीतीश कुमार ने यह फैसला लिया है? ये तस्वीरें शनिवार की हैं, जब नीतीश कुमार के फैसले को लेकर bihar में अटकलों का बाजार गर्म था। तब बक्सर जाकर नीतीश कुमार ने मंदिर का उद्घाटन किया और पूजा पाठ की। यानी राम मंदिर वाले माहौल में नीतीश कुमार धर्म कर्म वाली सियासत की भी अहमियत समझ रहे हैं।
लोकसभा चुनाव से पहले ऐसे दलों से दूरी बनाने का फैसला किया हिंदू धर्म को लेकर, जिसके नेताओं के बयान पर जबरदस्त हंगामा हुआ।
अगर वो प्राण डालने में असफल हो जाते हैं, नहीं डालते हैं, तो इसका मतलब क्या होगा? वो पूरे देश में पाखंड फैला रहे हैं, अंधविश्वास फैला रहे हैं।
नीतीश के पार्टी के नेता अब आरजेडी नेताओं के बयानों पर सवाल उठा रहे हैं। नीतीश के फैसले के लिए इसे भी बड़ी वजह बता रहे हैं।
हमारे देवी देवताओं को भगवान श्री राम के बारे में अमर्यादित टिप्पणी करना, उनका तिरस्कार करना, ये बर्दाश्त के बाहर हो गया था। आप कह सकते हैं कि भगवान राम ने अपना दिखा दिया कि भाई देखिए, आप जो सनातन धर्म के विरोध में बोलेंगे तो यही दुर्दशा होगी आपकी।
नीतीश 9वीं बार बिहार के मुख्यमंत्री बन गए हैं। नई सरकार में सारे समीकरण साधने की कोशिश की जा रही है ताकि लोकसभा की चुनावी जंग में बड़ी जीत हासिल हो सके। शशिभूषण, आदित्य वैभव, सुजीत झा और चित्रा त्रिपाठी के साथ रोहित कुमार सिंह, पटना, aaj tak.